Hello friends, आज हम बात करने वाले हैं और एक नए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि राजनीतिक यानी Political science के हैं और ये सेट नंबर 11 है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। योजना आयोग है तो इसका सही आंसर होगा परामर्शदात्री संस्था। निम्नलिखित में से कौन संविधानेतर संस्था है? तो इसका सही आंसर होगा योजना आयोग। भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो इसका सही आंसर होगा 1950 ईस्वी। योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है तो इसका सही आंसर होगा प्रधानमंत्री। योजना आयोग का अध्यक्ष होता है तो इसका सही आंसर होगा प्रधानमंत्री। योजना आयोग का उपाध्यक्ष किसके समकक्ष होता है? तो इसका सही आंसर होगा कैबिनेट मंत्री। भारत में योजना आयोग है एक, तो इसका सही आंसर होगा सलाहकारी संस्था। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही आंसर होगा प्रधानमंत्री। विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? तो इसका सही आंसर होगा भारत। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जोड़ा गया? तो इसका सही आंसर होगा समाजवाद। भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर होगा मार्च उन्नीस सौ चौवन में। सिविल सेवाओं का भारतीयकरण किया गया तो इसका सही आंसर होगा लॉर्ड लिटन द्वारा। अखिल भारतीय सेवा का गठन कर सकता है तो इसका सही आंसर होगा संसद। भारतीय पुलिस सेवा का प्रशिक्षण कहाँ होता है? तो इसका सही आंसर होगा हैदराबाद। अखिल भारतीय सेवाओं की नियुक्ति की जाती है तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग का प्रमुख कार्य है तो इसका सही आंसर होगा भर्ती। संघ लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन किसको सौंपता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति को। निम्नलिखित में से किस निकाय की अध्यक्षता गैर सदस्य करता है? तो इसका सही आंसर होगा राज्यसभा।
राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाने चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा चौदह दिन। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है, परंतु महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा राज्यों की विधानसभाएँ। भारत की संघ व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा संसद। भारतीय संसद में कितने सदन हैं? तो इसका सही आंसर होगा दो। भारत की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार प्राप्त की जा सकती है? तो इसका सही आंसर होगा ये सभी, यानी जन्म से, देशीयकरण से और वंशानुक्रम से। निम्नलिखित में से कौन सी शर्त भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा संपत्ति स्वामित्व। झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो इसका सही आंसर होगा 15 नवंबर 2000 ईस्वी। संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद 110। भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन व नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो इसका सही आंसर होगा पांचवी। संघ लोक सेवा आयोग में अध्यक्ष के अलावे कितने सदस्य होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा नौ। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको सौंपता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। भारतीय संघवाद को किसने सहकारी संघवाद कहा है? तो इसका सही आंसर होगा जी आइंस्टीन। भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? तो इसका सही आंसर होगा कुछ एकात्मक, कुछ कठोर। भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति।
भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इसमें से कौन सर्वोच्च है? तो इसका सही आंसर होगा संविधान। भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया है? तो इसका सही आंसर होगा कनाडा। मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही आंसर होगा प्रधानमंत्री। मंत्री परिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा तीन स्तर। मंत्रिपरिषद में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं रहता है? तो इसका सही आंसर होगा संसदीय सचिव। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा उप प्रधानमंत्री। तो फ्रेंड्स, सभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।